नवस्के दोस्तों मारे बाद स्कूटी आई है फिरो की फ्लेजर दोस्तों आज हम दिखाएंगे कि स्कूटी का जब भी पिछले पहिया सावाज आने लगे तो उसका कैसे सलिष्टा निखाला कैसे सही करें इस्कूटी जब भी आप बाहर खड़ी कर देते हैं बढ़साद हो आज हम दिखाएंगे दोस्तों आसानी साब बना सकते हैं इसके लिए पहले हम आपको दिखाते हैं हमने पूरा यह बिरेक्षु बाहर निकाल लिया है जो कि इसका बिरेक्षु बहुती इद्दम जंग खा गया था मतलब उसमें पूरा इदम कारवन जंग गया था मिट्ट जंग पकल लेता है कि इसको कैसे सही करें आज हम दिखाएंगे वीडियो में वीडियो पसांद जरूर से लाइस करें सस्क्राइब रहें चैनल दोस्तों जरूर फॉल्य करें पहले आपको चेक कर लेना है यह एक्चल सही है पूरा एक्चल फ्री नाच रहा है इसका बिरेक बिरेक्षू में तो बिरेक्षू को कैसे सही करें आज हम दिखाएंगे वीडिक्षू कैसे सही करने के लिए आप पत्ति लेना पड़ेगा आरी पत्ति इसको में दिखाएंगे कि आप आरी पत्ति दोहरा आप सही कर सकते हैं पहले आपको इसे ले लेना है ऐसे यहां लगाना है ऐसे घिजना है यहां पर पत्तित पकल के इसे ऐसे घिज लेना बराबर घिजना है आपको जिस तरहां भीष रहे हैं बिरेक चूप को ऐसे बराबर घिजना आई पत्तिते इसके उपर जो जंग लगा रहता है निकल जाएगा बाहर दोस्तों दिखिए बिरेक चूप दोनों सही हो गया है हमने पूरा बकाईदा घिर दिया है बिरेक चूप अभी सही है क्योंकि इसका लेदर जो की अभी लेदर इसका है बहुत अभी बिरेक चूप लगा था हाली में तो क्या हुगा कैस्टन भाई ने बाहर खड़ी कर दिया बरसाथ की मोसम में पानी भर गया पया गंदर पुरा चला गया तो उससे क्या होता है बिरेक चूप दम जंग पकड करेंगे बिरेक चूप को ऐसे स्प्रिंग ले लेना है आपको इसे एक इसमें लगाना है इसमें लगा देना है ऐसे आप इसके बाद करेंगे हम ऐसे फिट कर देना है फिट हो गया है बिरेक चूप पूरा बगाजा काम कर रहा है विसके बाद पाईया को बाने लिए हम आप दिभाते हैं पाईया में क्या पूजीशा निचका योगी पाईया पूरा अद्दम जंग पकड लिया है पूरा ये पूरा मुर्चा पकड लिया तो इसको कैसे साही करना है इसको साही करने लिए आपको फिट पेपा ले लिना है तो फिर्पेपर दुआरा इसको साही करें हैं पूरा जंग को घिसना एक गिसना है आसको ब्राबर, ये ऐसे पुरा साथ ना हिस्तु एसे घेशनें पुरा स्प्रिस पेपर से तो पुरा जो जंग इसमें लगा हुआ है तो साफ हो जाएगा पुरा इसे लेना है पुरा इसमें जंग निकल रहा है इसके पुरा इसमें पूछेंगे ऐसे पूल देना है दोस्तों हमने पुरा इस जंग तो साफ कर दिया है जब इससे आपकी दिक्कत होती है इसकूटी में तो पैजा से आवा जाने लगे चूचू को पैजा पकड़ने लगे तो आप वो श्रीज पेपर दोवारा इससे घीज लेना है साफ पल लेना डिरम को इसके बाद हम पैजा हुआ तो आप टार को चक्राइब लगाना है एसके वाल हुआ दो तो देखिए प्रिए फिर हो गए है इसके बाद नट लगाना है एसे नट लगा देना है इसे नट लगाना इसमें पईया में ऐसे लगा देना है इसके उपई ये टाइट करेंगे हम इसके बारिक विचार करने वाले हैं कर दो कि ये पईयाज कोई आवाज ने कर रहा है पईयाज आवाज कुछ भी ने कर रहा है पईयाज दें तरी चल रहा है